आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही लाजवाब और टेस्टी सा नाश्ता, जिसे देखते ही आपका बनाने का मन करेगा। बच्चे तो खासकर बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे और बनाना इसे बहुत ही आसान है, फटाफट से बन जाता है। बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं आप इसे, या सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं। देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। चलिए शुरू करते हैं हम बनाना इसे। ये मैंने पाँच आलू लिए हैं मीडियम साइज़ की। इनको अच्छे से मैश कर लेंगे हाथों से। ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे आलूओं को मैश कर लिया है। और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं है इसमें। इसमें थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है चाट मसाला, नमक, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा मैंने इसमें मसाला डाला है, पाव भाजी मसाला और थोड़ी सी धनिया डाली है हरी। बस इन सभी को अच्छे से कर दिया है मैंने मिक्स। बस अच्छे से मिक्स करके इसका हमें डो लगा लेना है। ये देखिए हमने डो बना के तैयार कर लिया है। दूसरी तरफ हम तैयारी करते हैं। ये मैंने लिया है गेहूँ का आटा। इसमें डालेंगे थोड़ी धनिया, हरी धनिया, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम अच्छा सा थिक बैटर बनाएंगे। पतला नहीं बनाना है, थिक बनाना है हमें। बस अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका अच्छा सा थिक बैटर बना के तैयार कर लेंगे। ना ज़्यादा पतला होना चाहिए, ना ज़्यादा ही गाढ़ा होना चाहिए। मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से इसको बना लेना है। ये देखिए हमारा बैटर बनके तैयार है। दूसरी तरफ मेरे पास रखा था गुथा हुआ आटा। आप चाहे तो आटा गूँथ ले। मैंने ये बचा हुआ आटा रखा हुआ था, उसी से मैंने ये रेसिपी बनाई है। आप चाहे तो गूँथ के भी बना सकते हैं। बस इसे एक बड़ी बड़ी सी लोई की उसमें तोड़ लेना है और बस इसे हमें अच्छे से बेल लेना है। जैसे हम रोटियां बनाते हैं बस उसी साइज़ में हमें इसे बेलना है। ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला। और बस एक आपके पास कटर हो तो कटर से काट सकते हैं, या फिर इस तरीके से मैंने इसे गिलास से काट दिया है। छोटी छोटी जैसे पूड़ियाँ नहीं बनती हैं, बस उसी तरीके से इसे बना लेना है। ये देखिए फटाफट से बनके तैयार हो गई है ये। एक बार में ही ये कितनी सारी बना ली मैंने, पाँच छः बन गई हैं। आप चाहे तो एक एक करके भी मतलब छोटी छोटी बना सकते हैं। मैंने एक साथ ही बना ली है ये बड़ी लोई लेके, इसीलिए ताकि ये फटाफट से हो जाए। ये जो मैंने आटे का स्टफिंग बना के रखा था, ये जो मैंने छोटी छोटी पूड़ियाँ सी बनाई हैं आटे की, उसी पे सारी स्टफिंग को रख लेंगे हम आलू की। ये देखिए सारी स्टफिंग मैंने इसी तरीके से रख ली है। अब एक को उठा के जो हमने डिप बना के तैयार किया था आटे का घोल, और दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। ये देखिए एक एक करके अब इसमें हम डाल देंगे सारे।
देखिए इस तरीके से घोल में डालना है और उठा के बस इसी तरीके से इसे कढ़ाई में डाल देना है। सभी हम इसी तरीके से डालेंगे और गैस की फ्लेम को रखेंगे हाई फ्लेम पे। ना ज़्यादा मतलब हाई भी होना चाहिए, ना मीडियम मीडियम फ्लेम पे होना चाहिए। बस अच्छे से इसे दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक पका लेना। ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे प्लेट में। ये देखिए कितनी क्रिस्पी दिख रहे हैं, कितना अच्छा सा कलर आ चुका है ना इसमें, गोल्डन गोल्डन सा। बस इसी तरीके से करना है और जो बचा हुए भी हमारे थे वो भी इसी तरीके से डाल के हम इन्हें सेक लेंगे। देखिए ये मिनटों में नाश्ता बनके तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता लगता है इसे बनाने में भी। बस 5 मिनट में ये हमारा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। आपके घर में कोई मेहमान आए तो भी ये नाश्ता आप बना सकते हैं, सभी आपकी बहुत ही तारीफ़ करेंगे। ये देखिए हमने बचे हुए से भी इसी तरीके से सेक के बना लिया है। बस इस दूसरे बैच को भी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे। ये सिक्के तैयार हो चुके हैं। देखिए ऊपर से कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। सारे हमने निकाल के तैयार कर लिए। चलिए सर्व करते हैं इसे। चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं या फिर चटनी के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और बच्चों को तो खासकर बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। ये देखिए अंदर से इसका स्टफिंग एकदम सॉफ्ट है और ऊपर से देखिए कितनी क्रिस्पी है। इसके सॉस के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी है। Thank you for watching.